Mahabharat का अर्थ क्या है?
Mahabharat का अर्थ क्या है? कई लोग जो है उसको लेते हैं कि भाई Mahabharat मीन्स वॉर। हमारे जो शास्त्रों के खिलाफ प्रोपेगेंडा बनाया गया है कि ये मत पढ़ो, इससे ऐसा होगा, ये गरुड़ पुराण मत रखो, ये इस इस ये ऐसा मत करो, Mahabharat मत पढ़ो, जय श्री राम बोलने से हिंदू हो जाएगा। ये तो ये थोड़ी ना कोई हिंदू है, आप अपने शास्त्र तो पढ़ते नहीं है। अगर आपने पूरी Mahabharat पढ़ डाली, इसका मतलब आपने सारे पुराण, सारे वेद, सारे उपनिषद ही पढ़ लिए। स्पीड ऑफ लाइट सायनाचार्य के भाष्य में मेंशन्ड है।
हनुमान चालीसा में जो डिस्टेंस है,
हाँ हाँ, बहुत इतना स्ट्रांगली लड़े, किस किस से नहीं लड़े, अकेले सबसे जो है लड़ने लगे। सामने द्रोणाचार्य, कृपाचार्य, दुर्योधन से लेके सब कर्ण, सब उसको मार रहे हैं, लेकिन क्या दो ही विलन है, एक दुर्योधन और दूसरा कर्ण। अब कई लोगों को ट्रिगर होगा क्योंकि वो लोग ने सीरियल देखा है, सीरियल में उसको भगवान बनाया गया है। एक ही में फोकस करना है, डेट इज सनातन, उस बाकी उसके आगे जाने का ही नहीं। सबसे पावरफुल और डिवाइन अगर था तो वो अर्जुन था, और अर्जुन कौन है ये सबसे पहले आपको जानना पड़ेगा। और
इंद्र के पुत्र। नमस्ते अंशुल जी,
नमस्ते सात्विक जी, सभी व्यूअर्स को धन्यवाद और नमस्ते।
आपका सेकंड वीडियो कर रहे हैं आपके साथ। जिसने भी पहले वीडियो नहीं देखी है तो एक introduction, शॉर्ट introduction दे देता हूँ इनके बारे में। बचपन से ही अंशुल जी का एक नाता रहा है शास्त्रों के साथ। तो इनकी एक स्टोरी जो इन्होंने मुझे कही थी कि इनके नाना ने इन्हें पहले ना एक तरीके से थोड़ी सी ब्राइब की, रिश्वत दी कि अगर पॉकेट मनी डबल करनी है तो हनुमान चालीसा, राम रक्षा स्तोत्र, ये सब चीज़ें फटाफट याद करके मुझे सुनाओ। तो इस बहाने इनकी रुचि, इनकी बहन के साथ भी कंपटीशन होती थी एक्चुअली, तो उनकी रुचि बढ़ बढ़ के जब ये धर्म के शास्त्रों के बीच में इतने पल पले और बढ़े, उसी में इनकी फिर महानता रही है। और आज इनकी एक बुक है जो काफ़ी बेस्ट सेलिंग में भी आती है, the authentic concepts of Shiva, Garuda Prakashan की बुक है। गरुड़ बहुत ही एक नामचीन प्रकाशन है, बहुत ही अच्छे अच्छे बुक्स उन्होंने पब्लिश की है। तो इसी के साथ बढ़ते हैं हमारे आज के वीडियो के टॉपिक पे। हमने पिछले वीडियो में बात की थी शिव के मिसकंसेप्शंस के बारे में, थोड़े से नए कंसेप्ट्स भी एस्टेब्लिश किए, मिथ्स को बर्स्ट किए। तो आज टाइम है Mahabharat के मिसकंसेप्शंस को बर्स्ट करने की। So let's start with Mahabharat का अर्थ क्या है?
Mahabharat का अर्थ क्या है? कई लोग जो है उसको लेते हैं कि भाई Mahabharat मीन्स वॉर, यानी बहुत बड़ा झगड़ा होगा, एवरीथिंग। Mahabharat घर में रखना नहीं चाहिए भाई, वॉर होगा उससे भाई, झगड़ा हो जाएगा आपस में, मत रखिए भाई। किसने बोला आपको कि भाई Mahabharat का मतलब वॉर होता है? ये कहाँ मेंशन्ड है और कहाँ मेंशन्ड है कि Mahabharat हम लोग अपने घर में नहीं रख सकते? बता दीजिए मुझे, कोई भी पुराणों में या कोई भी शास्त्रों में मुझे बता दीजिए।
अब रहा बात Mahabharat की, Mahabharat का अर्थ क्या है, तो वो मेंशन्ड है आपके आदि पर्व के फर्स्ट चैप्टर में ही मेंशन्ड है। 267 श्लोक है उसका और वो 274 तक है। 267 टू 274 तक आप पढ़ लीजिए वो श्लोक फर्स्ट चैप्टर के, उसमें मेंशन है Mahabharat का अर्थ है यानी वेदों से भी भारी। उसका अर्थ होता है Mahabharat यानी Mahabharat, ठीक है। महा का मतलब महत्व, भार का मतलब भारीपन, रथ का मतलब गंभीरता। दैट मींस कॉम्बिनेशन ऑफ महत्वता, गंभीरता एंड भारीपन। तो ये तीनों कॉम्बिनेशन है Mahabharat, और वो वेदों से भी भारी बताया गया है। तो भाई वेदों से भारी बताया गया है तो तुम कैसे बोल सकते हो कि भाई Mahabharat अब तुम अपने इधर मत रखो। और, और तो और बाद में आपको जो आखिरी पर्व में जो बताया गया है कि Mahabharat को कृष्ण वेद भी बताया गया है।
अच्छा,
कृष्ण वेद, आपको क्या वेदों, वे, वेदों का घर भी नहीं रखने का, तो फिर कहां रखेंगे हम लोग?
पर ये क्यों ऐसा कहते हैं कि घर पे नहीं रखना चाहिए?
तो यही तो ये, ये एक तरह का हमारे जो शास्त्रों के खिलाफ प्रोपेगेंडा बनाया गया है कि ये मत पढ़ो इससे ऐसा होगा, ये गरुड़ पुराण मत रखो, ये इस, इस ये ऐसा मत करो, Mahabharat मत पढ़ो, रामायण मत पढ़ो, ये, ये कांड मत पढ़ो, वो कांड मत पढ़ो, एवरीथिंग। ये ऐसा बताया गया ताकि हम लोग अपने शास्त्र से दूर हों, हम लोग को शास्त्र से दूर रखने की बात हुई है। आज बात होती है हिंदू राष्ट्र की, करेक्ट? सब लोग बोलते हैं भाई हमको हिंदू राष्ट्र चाहिए, सब लोग बोलते हैं। लेकिन क्या सिर्फ मोदी जी के हिंदू राष्ट्र जो है लीगल टर्म में बताने से क्या हिंदू राष्ट्र हो जाएगा? The answer is no. आप हिंदू राष्ट्र तब हो गए जब आपके हिस्ट्री के बारे में जानोगे। आपकी हिस्ट्री कहां मेंशन है? आपके Mahabharat से लेके पुराणों से लेके सारे वेदों में है सब कुछ।
आप,
आप जब पढ़ोगे, आप उसको जो दूर उससे होगे तो फिर कैसे आप जानोगे फिर आपके बारे में?
आपको खुद हिंदू बनना पड़ेगा।
हाँ, आप, आप साक्षात पहले खुद हिंदू हुई। हिंदू क्या है, सिर्फ बोलने जय श्री राम बोलने से हिंदू हो जाएगा? ये तो ये थोड़ी ना कोई हिंदू है। आप अपने शास्त्र तो पढ़ते नहीं है। आप, आपके सारे सोल्यूशन आपके शास्त्र में मेंशन है। आपके, आप जो आज एंजाइटी में जाते हो, आज आप बोलते ना कि आप डिप्रेशन में जाते हो, आप अगर शास्त्र पढ़ोगे कभी एंजाइटी में नहीं जाओगे आप। तो इसीलिए हमारे जो शास्त्र से हम दूर हो गए, और इसीलिए जो है फिर आजकल इतना सब घमासान होता है, हमारे लड़ाई झगड़े होते हैं, क्योंकि हम शास्त्र से दूर हैं और हमको शास्त्र से दूर किया गया। भाई Mahabharat मत पढ़ो झगड़ा होगा। भाई मैं आपको करोड़ों फैमिली दिखा सकता हूं जहां पे Mahabharat नहीं है और इतना बड़ा घमासान होता है वहां पे कि पूछो मत। तो फिर भाई ये कैसा है?
ये तो हर ही, ये तो हर फैमिली में होता है।
हाँ, तो फिर हर फैमिली तो ये Mahabharat से कोई रिलेशन नहीं है उसका। तो ये जो है ये फालतू की बातें जोड़ दी गई हमारे, हमको अपने शास्त्र से दूर करने के लिए।
सही बात है। अम, क्योंकि अभी हम जब आगे और बात करेंगे तो हमें समझ में आएगा कि क्योंकि हमें जो Mahabharat सीरियलों में बताई गई है उसमें भी कितने मिसकंसेप्शंस है, हमें गलत नैरेटिव्स चिपका दिए गए हैं। अ, पर उसमें एक चीज़ जो अभी हमारी Mahabharat एज शास्त्र पे बात हो रही है, तो इसके अंदर गीता भी आती है, भगवत गीता। तो प्लीज़ उसके बारे में कुछ बताइए, क्योंकि बहुत लोग कहते हैं कि गीता Mahabharat का पार्ट नहीं है, कुछ कुछ संप्रदाय इसको प्रोपोगेट करते हैं ये चीज़ को।
तो ये जो भी बोलते हैं ये सबसे बड़े झूठे हैं, जो भी बोलता है, क्योंकि गीता स्टार्ट होती है भीष्म पर्व के ट्वेंटी फिफ्थ चैप्टर से भगवत गीता शुरू होती है और अठारह अध्याय जो है वो वहां पे शुरू शुरू हुए हैं। देर आर एटीन चैप्टर्स जो कि भीष्म, आप देख लीजिएगा, चाहे वो गीता प्रेस की हो चाहे वो दूसरे प्रकाशन की हो, ट्वेंटी फिफ्थ चैप्टर से शुरू होता है Shrimad Bhagavad Gita. First chapter, second chapter, third chapter, fourth chapter and carry on.
Okay,
तो ये Gita is a part of Mahabharat. वो अलग बात है कि सबसे Mahabharat में दिव्य चीज है वो है श्रीमद् भगवत गीता, क्योंकि यही पढ़ लिया इसका मतलब यानी आपने सारे उपनिषद पढ़ लिए। वो अलग बात है क्योंकि दैट इज अ दिव्य ज्ञान। क्योंकि Mahabharat का जो, जैसे हम बोलते हैं ना रामचरितमानस में से सुंदरकांड लोग पढ़ते हैं, क्यों? क्योंकि दिव्य माना गया है। तो उसी प्रकार जो Mahabharat के श्रीमद् भगवत गीता जो पर्व है वो पढ़ लिया तो वो एक तो दिव्यता है, वो अच्छी चीज है। बोलते हैं ना कि सबसे बेस्ट चीज है। मैं नहीं बोलूंगा बाकी सब बेकार हैं, बाकी सब भी दिव्य हैं, लेकिन ये एक अलग ही है, क्योंकि ये श्रीमद् भगवत गीता आपने पढ़ी तो इसका मतलब आपने चारों वेद पढ़ लिए, सारे उपनिषद पढ़ लिए आपने, तो ये है। और तो और अगर आप पूरी Mahabharat पढ़ोगे जो कि एक लाख श्लोक होते हैं, अगर आपने पूरी Mahabharat पढ़ डाली, इसका मतलब आपने सारे पुराण, सारे वेद, सारे उपनिषद ही पढ़ लिए, क्योंकि उसमें सब कुछ समाया हुआ है Mahabharat के अंदर। Mahabharat के अंदर भगवान विष्णु तो है क्योंकि वैष्णव ग्रंथ है, वो तो है ही है, भगवान कृष्ण और विष्णु का तो मेंशन ही है। सा, साथ ही साथ अब आगे के पर्व में अनुशासन पर्व और आगे के पर्व में जाएंगे तो एक तरह से आपको कभी-कभी लगेगा कि मैं शैव पुराण पढ़ रहा हूं, शिव पुराण पढ़ रहा हूं, क्योंकि कई चीज ऐसे पुराणों में नहीं है शिव जी के बारे में जो Mahabharat में मेंशन्ड है आपको।
अच्छा,
जैसे मैंने मुंडमाल का रहस्य एंड एवरीथिंग, वो कहां आपको Mahabharat में मिलेगा। और तो और भगवती, ठीक है, शाक्त पे आ गए, शाक्त संप्रदाय पे आते हैं। जब श्रीमद् भगवत गीता बताने से पहले शायद ट्वेंटी थर्ड या ट्वेंटी सेकेंड या ट्वेंटी थर्ड चैप्टर के भीष्म पर्व में भगवान कृष्ण बोलते हैं, वॉर के पहले तुमको भगवती की आराधना करनी है, उसके बिना तुम वॉर नहीं जीतोगे। तो अर्जुन ने जो है देवी माता की जो है पूजा की वहां पे, ये आपके भीष्म पर्व में आता है।
तो सारे संप्रदाय हो गए। फिर आप सौर्य भी हो गया, सौर्य यानी जो सूर्य को मानते हैं, भगवान सूर्य की भी है वहाँ पे बहुत कुछ मेंशन्ड है। फिर ना अब बात रही गणपत्यास की, जो गणपति के, क्योंकि हमारे यहाँ पंचदेव की उपासना की जाती है। हमारे यहाँ हिंदू धर्म में, सनातन धर्म में पंचदेव की उपासना की जाती है। भगवान शिव, भगवान विष्णु, भगवान सूर्य, भगवती एंड भगवान गणपति, पंचदेव हो गए। अब बात रही गणपत्यास का कहाँ पे मेंशन है इसमें, तो गणपत्यास करके नहीं, लेकिन ये किसने लिखी Mahabharat? वेद व्यास ने जो है नरेट किया, लेकिन लिखी किसने?
गणपति जी ने।
भगवान गणेश ने। तो ये साक्षात भगवान गणेश लिख रहे हैं ये ग्रंथ, इससे दिव्य ग्रंथ और क्या होगा आपको। तो इसीलिए मैं तो सबको, मैं चाहूंगा आपके व्यूअर्स को Mahabharat की पुस्तक ले आई, गीता प्रेस की आप चाहिए तो ले, क्योंकि वो सबसे सस्ती आती है और अच्छी है, ट्रांसलेशन भी उसका ठीक ठाक ही है, क्योंकि वो all as compare to all वो सबसे मुझे अच्छी लगी। तो आप मंगाइए और पढ़िए Mahabharat पूरा। मैं तो बोलता हूँ जैसे हम लोग आ, हम लोग वो बार बारबी डॉल की स्टोरी बताते हैं और बच्चों को सुनाते हैं, उससे अच्छा Mahabharat की एक रोज दो दो तीन तीन स्टोरीज सुनाएं, कभी ये कभी, हाँ खत्म ही नहीं होगी।
हम्म। और स्टोरीज खत्म भी नहीं होगी कभी।
आप कितनी, और तो और उसकी जागरूकता बढ़ेगी। बोले मेरी, अगर आप Mahabharat पढ़ेंगे ना और स्टोरी सुनाएंगे बच्चों को, बोलेंगे यार ये क्या पढ़ रहे हैं, तो मुझे भी उन, वो जो है एक तरह से बोलते हैं ना कि जागरूकता होती है उनके अंदर क्या है। अभी मैं आपको एक एग्जाम्पल दूंगा, एक पर्सनल एग्जाम्पल। मैं बुक लिखा, ठीक है, ऑथेंटिक कंसेप्ट ऑफ शिवा। मेरा एक छोटा भांजा है, उसने क्या किया पता है, वो इतना मेरे से प्रेरित हो गया, छोटा सा है यानी चार पाँच साल का, वो बेचारे खुद भी कुछ भी हैंडराइटिंग में अपना उसने लिखा, मैं लिखूंगा, मेरे को मामा बोलता है ऑथेंटिक कंसेप्ट ऑफ गणेश।
अच्छा।
<laughs> तो वही जो हम लोग जो इन शॉर्ट में ये बोलना चाहता हूँ कि बच्चे हमसे ही सीखेंगे जो हम करेंगे।
हम्म।
तो हम पहले हम सुधरें, हम जो है जैसे हिंदू राष्ट्र आपको बनाना है तो पहले आपके धर्म ग्रंथ तो पढ़ना शुरू कीजिए, आपका इतिहास तो जानिए पहले, आप इतिहास ही नहीं जानते हो।
और इसी साथ एक यूनिटी भी आ जाएगी हिंदुइज्म में, कि चाहे हम अलग अलग कम्युनिटी से हो और अलग अलग पंथ हो, कि जो भी हम मान्यता रखते हो, निर्गुण हो, निराकार हो, अथीस्ट हो, कुछ भी हो, पर एटलीस्ट हमारे रूट्स की जानकारी हो तो हम आगे की चीज़ें ज़रूर क्या बोल सकते हैं, उसमें बिलीव कर सकते हैं।
हाँ बिल्कुल, हाँ। हाँ। हम्म
दूसरा कि हम जब बाहर से कोई हमें प्रोपेगेंडा अटैक करता है तब हम उसको रेजिस्ट कर पाएंगे और साथ ही साथ हमारे नेक्स्ट जनरेशन को भी बहुत अच्छी एजुकेशन दे पाएंगे इस बारे में।
हम्म।
और फिर कॉन्फिडेंस की जो बात है, जो हम लोग को एक इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स है वेस्ट से, फॉरेन से, वो भी कम हो जाएगी।
हम्म
अपने आप में जो एक आज एक कॉमन भाव है पूरे देश में कि हम इंडिया को शाइनिंग देखना चाहते हैं, गोल्डन बर्ड देखना चाहते हैं फिर से, सोने की चिड़िया, वो भी फिर I think रास्ता तो इधर से ही है।
हम्म बिल्कुल।
और तो और आपने एथिस्ट की बात की तो अगर जिसको लगता है कि नास्तिकता में विश्वास करता है तो वो भी Mahabharat पढ़े, क्योंकि उसके बाद जो पढ़ने के बाद फिर देखिए क्या क्या आपने जो है कंपैरिजन आएगा, आप कैसे बन जाएँगे। मैंने देखा है बहुत सारे नास्तिक आस्तिक बन गए Mahabharat को पढ़ने के बाद, क्योंकि उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं साइंटिस्ट साइंटिफिक ऑल्दो मुझे कंपैरिजन करना अच्छा नहीं लगता है साइंटिफिक, क्योंकि वो एक अलग, मैं क्यों प्रूव करूँ मेरे धर्म को साइंटिफिक, वो ऑलरेडी है। लेकिन बहुत सी चीज़ें, जैसे फॉर एग्जांपल बताया था कि आ, जो प्लांट में जो है लाइफ नहीं होती थी, ये पहले बताया जाता है, लेकिन अभी रिसेंटली जो है एक इंडियन साइंटिस्ट ने जो है प्रूव किया कि भाई उसमें भी लाइफ होती है। प्रूव किया ना, तो ये हमारे Mahabharat में ऑलरेडी मेंशन था, भीष्म पितामह ने ऑलरेडी बोला था, आप उन आपने उनको बिलीव नहीं किया। तो बहुत सारी चीज़ें हमारे वेदों में जो है मेंशन है। आपको मैं वेद, आपको ऋग्वेद में तो
बट कुदरत तो हमारे लिए एक भगवान ही है एक तरीके से।
हाँ आपको मैं ऋग्वेद में मेंशन कर है reflection of sunlight in moon, ये आपके ऋग्वेद में मेंशन है, और ये आपके साइंटिफिक ने, साइंटिस्ट लोगों ने आज जो है उसको डिस्कवर किया। फिर स्पीड ऑफ लाइट सायनाचार्य के भाष्य में मेंशन्ड है।
हनुमान चालीसा में जो डिस्टेंस है,
हाँ हाँ बहुत सारी, बहुत ऐसी ऐसी चीज़, ऑल्दो सही बताऊँ तो मुझे अच्छा नहीं लगता है प्रूव करना साइंटिफिक, लेकिन कई लोग कई लोग बोले नहीं मेरे को साइंटिफिक एविडेंस ही चाहिए, मैं साइंटिफिक वे में जाऊंगा। अरे भाई, शास्त्र में ऐसी ऐसी चीज़ें जो साइंस भी नहीं ढूंढ सकती, इतने सारे यूनिवर्स है ढूंढ के बता दे।
क्योंकि हम नवग्रह को पूछते हैं, उसमें हम सूरज को भी आते हैं, सोमदेव भी है जो चंद्रमा है, और फिर राहु केतु है जो इनविजिबल ग्रह है, जो अभी साइंस उसको धीरे धीरे बिलीव करने लग गया है।
हाँ। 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 हम्म।
और ऐसी सारी चीज़ें जो अभी खुल के आ रही है, वो कहीं ना कहीं अब धीरे धीरे जो एस्ट्रोलॉजी का भी है कि अगर मून हमारे मेंस्ट्रुअल, हमारे ह्यूमंस में मेंस्ट्रुअल साइकिल और अर्थ के टाइड को अफेक्ट करता है, तो क्यों नहीं हमारे जन्म तिथि, कुंडली सब पे तो असर कर ही रहा है, क्योंकि इतने सारे जो ग्रह है इनकी इतनी ग्रेविटेशनल पुल भी है, पावर भी है, उसका असर है ही। वो धीरे धीरे कहीं ना कहीं अगर सही ज्ञान से जाए, ज्योतिष के ज्ञान से, तो वो बहुत लोग सही भी प्रूव कर पाते हैं उसको।
और तो और जैसे आपने बताया ना कि इतने सारे साइंस कई चीज़ प्रूव नहीं कर पाई, वो चौदह भुवन नहीं प्रूव कर पाए। आपके चौदह भुवन हैं, ऐसे देखा जाए तो तीन पार्ट हैं उसके, जैसे उसमें भी आता है, मंत्र में आता है ओम भूर भुव स्व, भूर भुव स्व, भूर भुव स्व, स्वर्गलोक भूलोक पाताल, उसके तीन ऐसे चौदह भुवन है करके। तो ये साइंस कभी प्रूव नहीं कर पाएगी, they can never prove it, और उनकी अभी तक गई भी नहीं दूरदृष्टि। तो अब तक तो वो मार्स और चंद्रमा और सूर्य के कुछ हद तक पहुंचे, तो, तो कई तो प्लेनेट में तक पहुंच भी नहीं पाएंगे।
<laughs> ठीक है let's move on to Mahabharat again.
hmm
अब थोड़ा सा मेन स्ट्रीम डायरेक्ट अटैक करते हैं मिथ्स को।
हम्म हम्म
uh, जैसे एक स्टोरी बहुत ही पॉपुलर है अभिमन्यु की।
हम्म
अभिमन्यु ने चक्रव्यूह के बारे में जब उनकी माँ और अर्जुन जो उनके पिता थे उनकी बातों में अर्जुन ने जब बात अपनी बीवी जो थी उनको बताया तब उनसे उसमें उन्होंने सीखी कि घुसना कैसे है।
हम्म हम्म।
बट उन्होंने सीखा नहीं कि बाहर कैसे निकलना है क्योंकि तब तक वो पैदा हो गए थे ऐसा बोलते हैं। ये क्या सच है क्योंकि वो वुम्ब में थे वो गर्भ में थे तो ये क्या स्टोरी है इसके बारे में?
देखिए एज पर Mahabharat सही स्टोरी है कि भगवान कृष्ण और अर्जुन ने सिखाया था। सो uh, उसको अभिमन चक्रव्यूह का भेदन वो अलग बात है कि बाहर निकलना नहीं सिखाया था ये भी सच है। लेकिन ये लेकिन ये स्टोरी कहीं मेंशन नहीं है हमारे Mahabharat में कि आ, उन्होंने जो है सुभद्रा के गर्भ से जो है उन्होंने सीखी।
तो ये क्यों नहीं सिखाया था?
ये कहीं पे मेंशन नहीं है। ऑल्दो एक तरह से फॉल्कलोर है बट ठीक है दैट इज़ नो इश्यूज माने या अच्छी चीज़ है उसको धारण भी करना चाहिए। कई कई जैसे हमारे मनुस्मृति में भी मेंशन है कि अगर कोई अच्छी चीज़ है तो उसको धारण करना चाहिए उसको मानना भी चाहिए। अच्छ, अच्छी रीतियाँ हैं। और एक तरह से सही भी हैं ये अभिमन्यु की कि भाई ये धारण उसमें कोई बुरा नहीं है। लेकिन अगर कुछ बुरा है जैसे फॉर एग्जांपल शिव जी के बारे में चरस गांजा बता दो वो धारणा हम नहीं एक्सेप्ट करेंगे क्योंकि ये कुछ भाई ये तो अलग ही है कुछ।
<laughs>
तो एनीवेज तो एज पर Mahabharat अर्जुन और भगवान कृष्ण ने उनको सिखाया था।
तो उन्होंने बाहर निकलना क्यों नहीं सिखाया?
बाहर देखिए इसकी आपको स्टोरी मेंशन है Mahabharat में जो एक तरह से चंद्रदेव के अवतार हैं एक काइंड ऑफ चंद्र के अंश हैं। तो बत, लेकिन वो बताया गया है कि उनको जो है जल्दी बुलाया गया था ठीक है। तो ऑलरेडी भगवान मैंने बोला गया था कि मैं जाने नहीं दूंगा मेरे ये पुत्र को तो इसीलिए जो है बोला कि ठीक है इसकी आयु सिर्फ बहुत छोटी होगी और ये छोटी आयु में ही आ जाएगा तो इसीलिए छोटी आयु में ही वो जल्दी चला गया। इसका ये भी एक स्टोरी आती है Mahabharat में। तो इसीलिए जो है वो एक तरह से भगवान की लीला थी कि भाई उनको जो है भेजना था। लेकिन वो एक वॉरियर थे यानी इस तरीके से लड़े। अगर आप उनके वो पर्व में Mahabharat के उधर आगे जाएंगे ऐसा मैंने इतना स्ट्रांगली लड़े किस किस से नहीं लड़े अकेले सबसे जो है लड़ने लगे। सामने द्रोणाचार्य कृपाचार्य दुर्योधन से लेके सब कर्ण सब उसको मार रहे हैं लेकिन क्या शान से लड़े। मैंने वो वो जब मैं चैप्टर पढ़ता हूँ ना अभिमन्यु पर वो सब आगे वाला तो यार रोना आता है यार क्या बच्चे ने क्या वॉरियर है ना एक्चुअली वो वॉरियर था माने किस तरीके से उसने लड़ा। आप आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे आप पढ़ेंगे तो उसके अभिमन्यु के बारे में। तो सल्यूट टू हिम यार।
Raksha Bandhan की कहानी कहते हैं कि द्रौपदी और कृष्णा जी से शुरू हुई। ये उनसे ही शुरू हुई थी कि क्या सच है इस बारे में?
तो आ, कई लोग ऐसे बताते हैं इवन टीवी सीरियल्स में कई लोग वो रील्स बताते हैं कि भाई वो वुलन क्लॉथ जो है सुदर्शन चक्र जब भगवान को लग गया था उंगली में तब जो है वुलन क्लॉथ बांधा गया था। तो ये कहानी आपके Mahabharat में कहीं मेंशन नहीं है और ना ही Raksha Bandhan का मेंशन है आपके Mahabharat में।
हम्म।
So where it is mention ये Raksha Bandhan फिर कहाँ से शुरू हुआ? कहीं से तो शुरू हुआ होगा ना भाई। तो ये इसका मेंशन है आपके नारद पुराण में और भविष्य पुराण में मेंशन है उत्तर पर्व में। इसमें मेंशन है कि इंद्राणी यानी शची, जो इंद्र की वाइफ, उसने जो है पहला Raksha Bandhan बांधा था, बड़े रक्षा सूत्र बांधा था इंद्र को टू प्रोटेक्ट विद दानवास। जो दानव लोग हैं उनके साथ युद्ध करने जा रहे थे, बलि सब थे, तो इसीलिए और बाद में रक्षा सूत्र के बाद वो जीते, बलि सबको पराजित किया उन्होंने। तो एक मंत्र आता है ना जब भी हम लोग रक्षा सूत्र बांधते, ये न बद्धो बलि राजा दानवेंद्रो महाबल तेन त्वाम बदनामी रक्षे माचल माचल, ये भविष्य पुराण का है। तो ये जो है फिर बाद में ये एक तरह से भाई बहन का त्योहार तक ही सीमित रह गया। लेकिन हम आज भी अगर आरएसएस मुंबई में देखते हैं तो आरएसएस मुंबई में आज भी आप जो है देखें एक दूसरे को बांधते हैं। Actually they are following the tradition, ठीक है।
हम्म।
तो ये it is nothing to do with only brothers and sister. माता जो है पुत्र को भी बांध सकती है, फ्रेंड फ्रेंड को भी बांध सकता है। तो it has, क्योंकि और तो और उसमें मेंशन भी है कि पुरोहित भी बांध सकता है, भविष्य पुराण में मेंशन है। तो this has nothing to do with brothers and sisters relationship only. तो एक्चुअली देखा जाए तो भाई बहन का त्योहार एक आता है जो है Bhai Dooj, which is mentioned in Padma Purana and Skanda Purana also both.
hmm.
तो दैट इज शास्त्रीय एक्चुअली।
ओके।
भाई बहन का त्योहार आता है, लेकिन वो सबसे बड़ा त्योहार वो जो है भाई दूज का होता है।
हम्म, वो ज़्यादा बड़ा पर्व है।
हाँ, लेकिन अभी वो Raksha Bandhan ये अभी हो गया, and I don't see it as a problem but Satvik ji, क्योंकि ये अच्छी मान्यता है भाई बहन का एंड एवरीथिंग। तो मुझे भी, मुझे सही बताऊं, लेकिन क्या है, मान्यता अच्छी है, लेकिन साथ में आपको सच भी जानना बहुत जरूरी है, भले कड़वा हो या आपको एक्सेप्ट हो या नॉन एक्सेप्ट हो, that is your choice.
पर वो
लेकिन ये ये पॉइंट भी आपको जानना बहुत जरूरी है कि एक्चुअल क्या था।
अम, मेरा इसलिए इस पे अभी एक जो आजकल रील्स बनती है, जो ह्यूमरस रील्स है या कॉमेडी वाली रील्स है, वो इससे बनाते हैं कि जब गर्लफ्रेंड अपने बॉयफ्रेंड को या पत्नी अपने पति को भा अगर Raksha Bandhan बा, बा, बांधने जाए तो वो कैसे भागते हैं कह रहे भाई भाई नहीं तू तो आ, मेरी गर्लफ्रेंड है या वाइफ है तो तू कैसे बांध रही है, तो भाई बहन हो जाएंगे हम ऐसे।
हम्म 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 हम्म
पर आपने जो स्टोरी बताई उसमें तो ओरिजिन्स ही वाइफ ने हस्बैंड को बांध दी है, तो ये तो पूरा ही तरीके से पूरा ही मिथ बस्ट हो गया इस बारे में।
बिल्कुल।
लास्ट जो एक मेजर पॉइंट मुझे ऐसा लगता है before we move to even bigger point, वो मैं बताऊंगा क्या है।
हम्म हम्म
शकुनी जी का उद्देश्य क्या था? ये वॉर कराने का उद्देश्य ये था कि उनको कौरवों का नाश करना था इसलिए क्योंकि कौरवों, ये धृतराष्ट्र भीष्म ने इनकी पूरी कुटुंब को ख़त्म कर दिया। ये सब बहुत कॉमन स्टोरीज है। एक्चुअल स्टोरी क्या है?
तो ये बहुत ही ये स्टोरी तो मैंने कहीं नहीं सुनी कि जहाँ पे शकुनी ने वाव किया था कि भाई मैं जो है पूरे कुरुवंश को सत्यानाश करूँगा, क्योंकि जो है गांधारी को एक अंधा हस्बैंड दिया गया, इसका बदला निकालना चाहता था, ऐसा लोग बोलते हैं, ठीक है, ऐसा फोल्कलोर बोलते हैं, टीवी सीरियल्स बोलते हैं। बट आप अगर व्यास Mahabharat खोलेंगे तो उसमें कहीं पे भी मेंशन नहीं है ये चीज़, ये कहीं पे। इनफैक्ट आपको बता दूं, दुर्योधन को आखिरी आखिरी समय पे शकुनी ने भी बोला, भाई तुम मान जाओ, तुम्हारे लिए अच्छा नहीं है, ये शकुनी ने भी बोला है।
कि पांच गांव दे दो।
इस इधर सिर्फ दो ही कल्प्रिट थे, बार बार रिपीटेशन आया Mahabharat में, आप कभी पलटिएगा पेज, दो ही विलन है, एक दुर्योधन और दूसरा कर्ण। अब कई लोगों को ट्रिगर होगा क्योंकि वो लोग ने सीरियल देखा है, सीरियल में उसको भगवान बनाया गया है, तो हाँ, और लेकिन हम लोगों को ना इस चीज से बाहर आना होगा और Mahabharat की ओर जाना होगा, जो सत्य है वही जानना होगा, सिर्फ चेरी पिकिंग नहीं।
बहुत ही ज़्यादा फेवरेट कैरेक्टर है कर्ण सबके।
क्योंकि आप, आप कैसे माने कर सकते हैं, I don't know, क्योंकि ये दोनों तो विलन थे, वो हमेशा उकसाता था और दुर्योधन को, अरे मैं हूं ना, मैं, मैं करवा लूंगा, मैं युद्ध तुम जीत दूंगा, मैं एक ही बार मैं अर्जुन को परास्त कर दूंगा, मैं पूरी पांडवों को, पूरी सबको, कृष्ण को भी मैं परास्त कर दूंगा, ऐसा है वैसा है एंड एवरीथिंग, पूरा कॉन्फिडेंस दिलाता था वो हमेशा, और हमेशा उसके साथ वो, और वो क्योंकि वो उसके साथ था ना कर्ण उसके साथ, तो वो उसको कॉन्फिडेंस भी आता था कि हाँ ये तो सबको हरा देगा। और बाद में वो अलग बात है कि कर्ण कई बार जो है वो भाग जाता था युद्ध छोड़ के। अभी आ, ये गंधर्वों का युद्ध आया है बीच में, गंधर्वों के साथ युद्ध हुआ था जहाँ पे दुर्योधन और कर्ण लड़ रहे थे, तो गंधर्व इतना फियर्स अटैक हो गया था कि कर्ण जो है युद्ध भूमि छोड़ के भागना पड़ा, तो दुर्योधन बेचारे को अकेले <laughs> छोड़ के भाग गया वो। तो कई लोग उसका एग्जाम्पल देते फ्रेंडशिप का कि फ्रेंड हो तो भाई कर्ण जैसा, अरे भाई वो छोड़ के भाग गया उसको अकेले में बेचारे को, <laughs> तो तुम कैसे फ्रेंड बोल सकते हो तुम उसको। और भी और बहुत जगह वो छोड़ के भागा। फिर सबसे बेस्ट तो विराट वॉर, विराट, विराट देश में जो वॉर हुआ था ना, विराट पर्व में जो मेंशन है, अर्जुन ने एक ही दिन में सारे के सारे योद्धाओं को ध्वस्त किया, उसमें भी कर्ण जो है युद्ध छोड़ के भाग गया। उसमें भीष्म पितामह को परास्त किया, उसमें कृपाचार्य को परास्त किया, उसमें गुरु द्रोण को परास्त किया, कर्ण को परास्त किया, अश्वत्थामा को परास्त किया, सबको परास्त किया अर्जुन ने एक ही अकेले।
सोचिए कितना पावरफुल था अर्जुन।
क्योंकि मेरा जो नेक्स्ट क्वेश्चन था वो कर्ण के बारे में ही था, पर हम उसमें ही बहुत ही स्मूथली एंटर कर लिए।
हम्म।
तो इसी में मेरे पास और भी बहुत सारे क्वेश्चन, क्योंकि कर्ण मेरा भी कुछ ही टाइम पहले मेरा भी ये मिथ बस्ट हुआ है। तो कर्ण मेरा भी फेवरेट कैरेक्टर हुआ करता था। कर्ण के बारे में मैं भी बहुत स्टोरीज पढ़ के दूसरों को सुनाता था। दानवीर थे, उनके साथ तो क्या क्या ही नाइंसाफ़ी नहीं हुई, पूरी ज़िंदगी उनने नाइंसाफ़ी देखी है। जब वो पैदा हुए तब से वो उनको पहले त्यागना पड़ा माँ को, तो उनको तो बहुत ही नीची जाति में पल, पले बड़े। तो पहले उधर से स्टार्ट करते हैं कि पहले तो वो नीची जाति में पले बड़े थे क्या? सूत के पुत्र बोलते हैं।
देखिए सूत एग्जैक्टली मैं तो कोई वो नीच ऊंच नहीं करता, सभी मैं सारे वर्णों को मैं उच्च ही मानता हूँ मेरे हिसाब से, चाहे वो ब्राह्मण हो, क्षत्रिय हो, वैश्य हो या शूद्र हो। सबसे पहली बात दैट हम लोग की हमारे जो बुक है किसी को नीच नहीं बोलते हैं, सबसे पहली बात तो दैट इज वन. ये लोग अपने टीवी सीरियल्स में लोग बत, बता देते हैं कि भाई ये ऐसा है, ये नीच है एंड एवरीथिंग, ये बताते हैं, that is a different thing. उनका प्रोपागेंडा है, वो कास्टिस्ट माइंडसेट है उनका, उनको करने दो। लेकिन हम लोग को एक ही में फोकस करना है, दैट इज सनातन। उस बाकी उसके आगे जाने का ही नहीं। फिर आप चलिए आप क्षत्रिय में चले जाओगे, फिर आप चंद्रवंशी हो गए, सूर्यवंशी हो गए, ब्राह्मण हो गए, फिर आप ये ब्राह्मण हो, वो ब्राह्मण हो, कौर ब्राह्मण, ये ब्राह्मण, फिर आप कितना डिवीजन करोगे? आपको एक चीज डिसाइड करना पड़ेगा ना। तो मैंने डिसाइड किया है सनातन, इसके आगे नहीं, बाकी मेरे लिए सब एक हैं। That is one. Now coming to Karna. Karna देखा जाए तो अंग देश का राजा था, और अगर देखा जाए तो उसने बचपन में कोई डिफिकल्टी इतनी नहीं सही थी कि अगर ऐसा है तो फिर अर्जुन और ये जितने भी पांडव थे बेचारे वन में रहे वो। आप अगर इतिहास पढ़ोगे तो जब जब पांडु ने जो है राष्ट्र छोड़ दिया, वन में गए और वन में पैदा हुए बेचारे बच्चे जो है वन में तपे बले हैं, तो फिर उनका क्या बोलोगे? वन में पैदा हुए, राज्य में तो हार्डली रहे हैं वो बेचारे, हमेशा वन ही, कभी उनको वनवास हो गया, फिर कभी उनको अज्ञातवास हो गया, <laughs> कभी ये, तो बेचारे हमेशा बाहर ही रहे। कर्ण तो भाई अंग देश का राजा बना रहा था, तो आप कैसे आप कैसे बोल सकते हो कि भाई फिर अर्जुन से उसका कैसे कंपैरिजन कर सकते हो कि नहीं ये ऐसा, ये अपनी खुद की फेरी बोलते हैं ना, फेरी टेल स्टोरी डाली जाती है उसकी तरफ एक भाई, क्योंकि कर्ण को जो है वैसा कास्टिस्ट बोलते हैं ना कि एक तरह प्रोपेगेंडा करना है एंड एवरीथिंग, वो अपना उनका है।
और बचपन
लेकिन शास्त्र इसके बारे में कुछ और ही, क्योंकि अगर आप प्रॉब्लम क्या है मैं आपको बताऊं, हार्डली कोई Mahabharat पढ़ता है। I know कि क्यों नहीं पढ़ता है, क्योंकि the reason being एक लाख श्लोक, एक लाख श्लोक पढ़ना कोई खाने का काम नहीं है सर।
हम्म।
तो आपको अगर आज से ही अगर पढ़ना शुरू करोगे तो पता नहीं कितने साल लग जाएंगे आपको, दो तीन साल तो लग जाएंगे। आप एक दिन में एक दो या तीन चैप्टर कर सकते हो, उससे ज़्यादा नहीं कर सकते हो, तो कितना करोगे? तो इसीलिए लोग टीवी सीरियल्स के थ्रू ज्ञान लेते हैं। तो मेरा आपके व्यूअर्स से एक रिक्वेस्ट है, आपको टीवी सीरियल देखना है तो देखिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन उसको सत्य मत मानिए, उसको इतिहास मत मानिए। इतिहास सिर्फ जो है आपके ग्रंथ हैं, वो लोग जो है टीआरपी के लिए कुछ भी दिखाएंगे, लेकिन उसको आपको मानना नहीं है। और अगर है तो आप किसी से जो पूछिए, जो Mahabharat एक्सपर्ट है, जिसने पढ़ा है पूरी Mahabharat, आप उसे पूछिए।
बट यही एक जो क्वेश्चन वापस घूम के आता है कि उनका बचपन फिर कैसा गुजरा, क्योंकि उन्होंने ज़्यादा डिफिकल्टी नहीं सही तो।
हम्म, वो थे अधिरथ के, आ, मैंने देखा जाए तो आ, पाला था, अधिरथ ने उनको पाला था, करेक्ट?
हम्म हम्म।
अधिरथ कौन थे? भीष्म के जो है सारथी।
अच्छा, भीष्म पितामह के।
भीष्म, हाँ, भीष्म के सारथी कोई छोटे होंगे? कोई छोटे होंगे?
उनकी भी सैलरीज अच्छी होगी।
हाँ, हाँ, तो फिर क्या, आप अगर, आप अगर भाई धीरूभाई अंबानी, उसकी सैलरी कोई कम होगी उसके ड्राइवर की?
और वो ख्याल भी वैसे ही रखेंगे क्योंकि भीष्म के भी ड्राइवर है तो उतना अच्छा ख्याल रखा जाए।
तो हाँ, तो फिर हाँ, तो ये ये मैंने जस्ट आपको एग्जांपल दिया, ये कोई बोलते ये कोई वो नहीं एग्जांपल है, वियर्ड एग्जांपल है, आपको लगेगा वियर्ड, लेकिन आप क्योंकि इसी इसी तरीके से जवाब देना पड़ेगा आप लोगों को कि भाई फिर अगर ऐसा है तो फिर भीष्म के सारथी को, को कोई उसका जो होगा तो छोटा मोटा आदमी नहीं होगा वो। और बाद में तो फिर उन्होंने अंग देश में जो है राज किया उन्होंने।
वो तो वो भी बट बोलते हैं दुर्योधन की देन है ना।
हाँ, अब वो then जिसकी भी है, लेकिन जो भी है वो कर्ज में डूब गया, लेकिन फिर भी उसने वो कहाँ पे फिर हेल्प किया, कितनी बार उसको छोड़ के भाग गया वो।
अच्छा,
तो फिर क्या आपको विराट विराट युद्ध में छोड़ के भाग गया, आपके गंधर्व युद्ध में आपको छोड़ के भाग गया, तो आपका कैसा मित्र? आप मुझे आपका बेस्ट फ्रेंड बोल रहे हो, आप जो है मेरे बुरे टाइम पे जब अगर अगर आप मेरे को छोड़ के चले गए तो फिर काहे के मित्र हो आप?
तो दुर्योधन क्यों उनको इतना अच्छा दोस्त मानते थे?
एक ही प्रोपेगेंडा था उसका, उसको हराना था पांडवों को, वो नहीं हरा, उसको पता था, उसको पता था कि अगर जो हरा सकता है वो कर्ण में ही है वो काबिलियत, क्योंकि उसके पास, क्योंकि उसके पास जो है ब्रह्मास्त्र की विद्या थी।
अच्छा, तो उसका तो ऑप्शन नहीं था। तो कर्ण में
देखिए ये एक और आपको मैं ऐड कर दूं मिसकंसेप्शन, ये बताया जाता है कि गुरु द्रोणाचार्य ने जो है वो कर्ण को शिक्षा देने से मना किया था, ऐसा सुनने में आता है ना, लेकिन ये एक बहुत बड़ा मिथ है, क्योंकि आप आदि पर में और आगे के पर में भी मेंशन है कि वो जो है कर्ण के गुरु थे।
और उन्होंने सारे अस्त्र विद्या उनको सिखाई एक्सेप्ट फॉर ब्रह्मास्त्र। ब्रह्मास्त्र उसने जो है वो परशुराम से आ, सीखा।
इसलिए वो परशुराम के पास गए।
हाँ परशुराम इसीलिए वो परशुराम के पास वो ब्रह्म हाँ द्रोणाचार्य को उसका पता उसमें आदि पर में और आगे पर में मेंशन है क्योंकि उसको द्रोणाचार्य जी को पता चल गया कि इसके जो है इवल इंटेंशंस हैं ये इसका कुछ अलग ही है इसका मैटर अलग ही है तो उन्होंने इसलिए उसको ब्रह्मास्त्र की शिक्षा नहीं दी।
इसलिए नहीं कि द्रोण ने नहीं सिखाई तो परशुराम के पास जाके अच्छा। तो द्रोणाचार्य को पता चल गया तो परशुराम जी को नहीं पता चला कि इनके इंटेंशंस
उन्होंने झूठ बोल के गए ना।
अच्छा।
झूठ बोल के उन्होंने क्या बोला था परशुराम के पास कि मैं जो है एक जो है ये हूँ ब्राह्मण हूँ एंड एवरीथिंग ये ऐसा बोल के गए। और क्योंकि वो जो है इस तरीके से झूठ बोल के अपना जो है छिपाया उन्होंने नाम एंड एवरीथिंग आइडेंटिटी छिपाई। आइडेंटिटी छुपाई छुपा के वो गए और झूठ बोला उन्होंने बाद में उन्होंने शराब भी दिया।
श्राप भी मिला उन्हें।
तो वो अलग बात है उसकी सजा उन्होंने भुगती फिर बाद में। तो झूठ बोल के कोई का यही बोलता है ना कि सत्यमेव जयते हमारे शास्त्रों में आता है सच की ही जीत होती है। आप झूठ बोल के जो है कभी आगे नहीं बढ़ सकते हो। अधर्म द्वारा प्राप्त की हुई विजय कभी कल्याणकारी नहीं होती है इतना याद रखिए।
वो कभी ना कभी आपको परस्त कर ही देगी।
बिल्कुल।
तो उसी चीज़ में आगे कि जब उनको ये शाप मिला कि जब समय आएगा तो तुम ये अपनी विद्या भूल जाओगे तो ये चीज़ होती है Mahabharat में।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये तो शाप शायद दुर्योधन को पता नहीं होगा तो उस वजह से दुर्योधन उनको साथ देते रहे। बट दूसरी जो एक नाइंसाफ़ी बोलते हैं लोग कर्ण के साथ हुई, वो थी कि जो उनका वो सूर्य का कवच था, जिससे कोई भी उनको मार नहीं सकता था तो इंद्र ने आके उनसे धोखे में वो उनसे दान मांग लिया और वो बिकॉज़ दानवीर कर्ण थे तो इस बारे में क्या स्टोरी है?
हम्म। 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 सो, ये सबसे बड़ी मिथ है कि भाई आ, उनको धोखे से लिया गया। उनको ऑलरेडी पता था कि हाँ और उन्होंने ऑलरेडी फिर देखिए अब कई लोग ट्रिगर होंगे इसमें लेकिन होने दीजिए लेकिन आप Mahabharat पढ़िएगा उसके बाद ट्रिगर होइएगा।
कि वो इंद्र है।
आपको मैं सच बता दूं जो Mahabharat में क्योंकि मैं अशास्त्रीय बात कभी करता नहीं हूँ मैं जो शास्त्र के हिसाब से वही बात करता हूँ।
हम्म।
ऑलरेडी पता था जब वो आए थे इंद्र भगवान कि ये जो ब्राह्मण है ये देवराज इंद्र ही हैं। उनको पता था उन्होंने पहले सूर्य देव ने ऑलरेडी बता दिया था कि तुम्हारे पास जो है आएंगे भगवान इंद्र आएंगे इस वेश में और तुमसे जो है कवच और कुंडल मांगेंगे।
अच्छा।
और फिर भी फिर भी उन्होंने फिर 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 भी उन्होंने दिया। उन्होंने एक शर्त उन्होंने शर्त रखी। उन्होंने बोला कि मुझे जो है एक डिवाइन वेपन चाहिए जो अर्जुन को परास्त करे। फिर उन्होंने वो जो है वो अस्त्र दिया वो डिवाइन अस्त्र जो कि वो वो अलग बात है कि घटोत्कच पे यूज़ किया बेचारे पे। तो वो अलग बात है लेकिन ये बहुत बड़ा मिथ है कि भाई उसे छीन लिया गया उसको झूठ बोल के उसको ऑलरेडी पता था। और ये तो एक तरह का ट्रेडिंग हुआ ना भाई लेना देना ये तो लेन देन हुआ फिर।
तो लेन देन हुआ ना भाई।
और तब लेन देन हुआ इसलिए ही हो पाया क्योंकि उनको पता था कि इंद्र और उनके पास ये दिव्य अस्त्र है।
हाँ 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 तो दिव्य अस्त्र में अर्जुन से मारो भाई। अगर तुमको अर्जुन को परास्त, तुम्हारे पास इतनी बड़ी इतनी सारे अस्त्र थे तो वो यूज करते, तो इंद्र से मांगने की क्या जरूरत थी? अगर तुमको इतनी इतने तुम बलशाली हो तो फिर तुमको इंद्र से अस्त्र मांगने की क्या जरूरत थी? फिर नहीं लेते तो तुम अस्त्र।
और आ, एक चीज़ कही जाती है कि अर्जुन कर्ण को कभी हरा नहीं पाया या वो हमेशा एक ईर्ष्या रखता था तो कर्ण हमेशा एक बेटर धनुर्धारी था। आ, तो ये इसके ऊपर क्या है?
और बहुत अच्छी बात की। तो आपको मैं इंस्टेंस गिनाता हूं अर्जुन ने कितनी बार हराया था। सबसे पहली बात तो सभा पर्व में आया है, जहां पे द्रौपदी स्वयंवर था, वहां पे अर्जुन ने उसको हराया।
हम्म।
फिर आया है विराट पर्व में, जो विराट युद्ध में जब भाग गया था वो, तब आया है।
हम्म हम्म।
फिर बाद में जो कुरुक्षेत्र का युद्ध था वहां पे हराया है अर्जुन ने। फिर आखिरी आखिरी में वो जो हुआ वो भी हराया। तो कई बार अर्जुन ने हराया उसको, बहुत बार अर्जुन ने हराया है। तो अर्जुन बोलते ना कि one of the strongest of all, यानी ऑल्दो भीम भी है उसमें कोई और, लेकिन सबसे पावरफुल और डिवाइन अगर था तो वो अर्जुन था। और अर्जुन कौन है ये सबसे पहले आपको जानना पड़ेगा। अर, अर्जुन इंद्र के पुत्र हैं, साथ ही साथ नर नारायण के अवतार हैं।
इंद्र के पुत्र।
भगवान कृष्ण और अर्जुन नर नारायण के अवतार हैं ये। तो ये साक्षात एक तरह से विष्णु जी का अंश है और इंद्र की का अंश है। दो कॉम्बिनेशन एक साथ हैं, तो उसको आप पावरफुल कैसे नहीं बोलोगे? वो कैसे जो है पावरफुल नहीं होगा, एक रीजन बता दीजिए। और तो और चलिए, एक वो बताया जाता है कि जो है एक बार अर्जुन जो है अपने बच्चे से डिफीट हो गया था, क्योंकि वो उनको पता लग गया था, ममता आ गई थी, तो वो ममता में बह गए थे। और तब उन्होंने बब्रुवाहन नाम का पुत्र था, तब वो पराजित हो गए थे एक बार आगे, जब वो यज्ञ आदि का जब अनुष्ठान हुआ था तभी वो आगे के पर्व में, हाँ, तो उसमें जो है आ, मारे गए थे एक बार अर्जुन।
वो अश्वमेध यज्ञ का।
वो अलग बात है कि फिर बाद में उनको रिवाइव किया गया मणि के थ्रू एंड एवरीथिंग, वो भी आया है। तो लेकिन वो तो एक अलग सिनेरियो था, लेकिन अर्जुन किसी से हार हारा नहीं।
अच्छा।
हाँ, Arjun was the bravest of all. आप आप सबसे उसने टक्कर ली, उसने द्रोण से टक्कर ली, भीष्म पितामह से टक्कर ली, सबसे टक्कर ली युद्ध में, और सबको जो है उसने परास्त भी किया। कर्ण को तो उसको कई बार भगाया है युद्ध से बाहर।
ओके। और आ, फिर आखिरी जो एक सबसे बड़ा मिथ है कर्ण के अराउंड वो है कि द्रौपदी कहीं ना कहीं सीक्रेटली कर्ण को पसंद करती थी और वो चाहती थी उनको।
सो, ये भी बहुत बड़ा मिथ है। आ, कहीं पे भी मेंशन नहीं है कि द्रौपदी उसको लाइक करती थी बल्कि इनफैक्ट सभा पर्व में आया है कि कर्ण को जो है वो मना कर देती मुझे शादी नहीं करनी है कर्ण से क्योंकि a girl has a right Manusmriti में भी ये मेंशन आया कि गर्ल अगर बोलती है लड़की बोलती है कि मुझे इससे शादी नहीं करनी है तो वो नहीं करनी चाहिए उसके साथ। और उसने तभी मना कर दिया वो मन ही मन अर्जुन को प्यार करती थी।
अच्छा।
हम्म।
तो ये कभी सच बात रही नहीं कि कि
नहीं ये आपको सिर्फ़ स्टोरी फैंटेसी में ही आपको ये सब फिक्शन एंड एवरीथिंग इसमें ज़रूर होगा लेकिन इसमें नहीं है। व्यास Mahabharat में।
और जैसे आपने पहले कहा कर्ण दुर्योधन ये चीज़ जब वो पांच गांव दे दो शकुनी ने भी कहा इवन धृतराष्ट्र ने भी मनाया कि भाई प्लीज़ वॉर मत करो ये सुलझ सकती है बात बट उसमें कर्ण ही थे। तो ये एक ही इंस्टेंस था जहाँ पे कर्ण उनको भड़काते थे कि हर जगह चाबी घुमाना जो बोलते।
हर जगह हर जगह उन्होंने चाबी गमाई है। इनफैक्ट मैं बताता हूँ Shakuni was a better character than Karna क्योंकि शकुनी ने रोका है। इवन अश्वत्थामा ने रोका है कई बार पता है आपको? अश्वत्थामा ने भी रोका है कि अश्वत्थामा को जो है टीवी सीरियल्स आदि में बताया जाता है इविल कैरेक्टर ठीक है आखिरी में जो उन्होंने किया अश्वत्थामा ने अर्जुन के पुत्र को मारा तो वो कोई जस्टिफाइबल नहीं है। दैट इज़ ट्रू लेकिन उन्होंने अश्वत्थामा ने भी उनको समझाया द्रोणाचार्य से लेके कृपाचार्य सब शकुनी ने सबने समझाया कि ये नहीं करना चाहिए बेटा तुमको। लेकिन फिर भी दुर्योधन ने किया। लेकिन दुर्योधन के पास कर्ण का कॉन्फिडेंस था।
जो बहुत लोगों को आजकल पता नहीं होगा कि एक छोटी सी चीज़ जो है हमारे Mahabharat से भी रिलेटेड है वो है कि भारत शब्द जो है वो राजा भरत से आती है पर वो Mahabharat से कैसे रिलेटेड है ये बताइए।
हम्म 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 सो भरत जो है ये एक राष्ट्र है भारत राष्ट्र जो कि राजा भरत से शुरू हुआ। अब ये भरत कौन है? राजा भरत कौन है? ये राम वाले भरत तो नहीं है ये हैं दुष्यंत और शकुंतला के पुत्र। तो इनका नाम जो है देवताओं ने रखा क्योंकि ये भरण पोषण करेंगे दुष्यंत और शकुंतला का इसलिए इनका नाम भरत रखा गया भरत। और बाद में इन्होंने सैकड़ों अश्वमेध यज्ञ किए और बाद में इन्होंने जो है बहुत दान किए और तो और उन्होंने पूरी पृथ्वी जीत ली।
अच्छा।
इसीलिए फिर देवताओं ने जो है डिसाइड किया कि ये राष्ट्र आज से भारत राष्ट्र कहा जाएगा इनके नाम पे रखा जाएगा जो है भारत राष्ट्र। भरत के नाम से हुआ भारत राष्ट्र।
तो भरत से भा कैसे हो गया? भ से।
उन्होंने देवताओं ने ही रखा भरत और भा हाँ।
अच्छा। ओके। तो यही हम एंड करते हैं क्योंकि मेरे क्वेश्चंस तो ख़त्म हो चुके हैं Mahabharat के मिथ्स के बारे में।
हम्म।
अम, कभी और आपसे बातचीत में और पता चले तो आगे हम आपको वापस ज़रूर बुलाएंगे।
बिल्कुल।
अ, आपके साथ बात करने में बहुत मज़ा आई, इतना कुछ नया ज्ञान प्राप्त हुआ एंड I hope कि आपको भी, हमारे व्यूवर्स को भी ये कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें लगी होगी नई नई। अ, इसी के साथ हम यहाँ समाप्त करते हैं हमारे आज के एपिसोड को। धन्यवाद। Thank you so much Anshul ji.
Har Har Mahadev.
Har Har Mahadev.